Hello and welcome friends, Tally Prime सीखने की सीरिज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज ही ये वीडियो है Tally Prime की यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास ये डेभूग कोपन है हमारा और अगर हमें कोई entry करनी है तो आप यहां से तो entry pass नहीं कर सकते हैं अब जैसे माली जी अगर आप डेभूग पर यहां पर यहां पर आपको entry pass करना है तो आपको बाहर तो आना पड़ेगा ना और जब पूरा बाहर आ जाएंगे देखिए यह हो गया है तो यहां से आप voucher में जाकर के तब आप entry पास करेंगे यही तो तरीका है लेकिन मैं आपको एक तरीका ऐसा बताता हूं shortcut जिससे सीधा आप आ जाएंगे जैसे माली जी अगर आप daybook में हैं यहां पर देखिए आप sales voucher में entry करना चाहते हैं तो यहां पर alt के साथ आई प्रेस कीजिए और आप सीधा कहां आ गए देखिए sales voucher में आ गए alt के साथ आई प्रेस करते ही कहां आ गए sales voucher में आप यहां पर जो भी entry आपको पास करनी है इसली आप पास कर लिजिए कोई दिक्कत नहीं है ठीक है लेकिन अगर माल लीजिए कि sales voucher में entry नहीं करनी थी payment तो यहां payment पर आ जाईए और alt के साथ क्या प्रेस करना है वही shortcut की ज इसी तरीके से किसी भी voucher में जाना होगा तो उस voucher वाली entry पे जाके आपको alt के साथ आई प्रेस करना है और अब सीथा उसी voucher में आ जाएंगे ठीक है उमीद करता हूं बात समझ में आई होगी shortcut है लेकिन काफी काम का है चलिए मिलते हैं next वीडियो में thank you for watching this वीडियो